8 मार्च 1989 को पंजाब के छोटे से शहर Moga में harmanpreet Kaur एक शेरनी का जन्म होता है। लोअर मिडिल क्लास फैमिली में जन्मी ये शेरनी आगे चल के अपने देश के लिए बहुत कुछ करने वाली थी। उनमें अपने सपनों को ऊंचाइयों तक पहुंचाने का जुनून था। इसी जुनून के चलते वो अपनी टीम को बेहतर से बेहतर दर्जा दिलाती हैं और इंडिया में पहली बार होने वाले वुमेन्स IPL में मुंबई इंडियंस 1 करोड़ 80 लाख में अपनी टीम में शामिल करते हैं। पिता हरमिंदर कौर का सपना था कि उनकी बेटी अपने देश का नाम रोशन करे। इसी सपने को पूरा करने के लिए उन्होंने अपनी बेटी को खेल में बेहतर से बेहतर सुविधाएं दिलाई। हरमनप्रीत भी बचपन से ही खेल में रुचि रखती थी। उनके पिता हरमनप्रीत को हॉकी से प्रैक्टिस कराया करते थे, लेकिन वो हॉकी स्टिक से बड़े बड़े शॉट लगाती थी, जैसे क्रिकेट में कोई खिलाड़ी लंबे लंबे छक्के मार रहा हो। ये देखकर पिता हरमिंदर ने उन्हें क्रिकेट में अच्छी फैसिलिटी दिलाने की कोशिश करी, लेकिन एक लोअर मिडिल क्लास फैमिली के चलते उन्हें यह मुश्किल लग रहा था। जब वो स्कूल में लड़कों के साथ क्रिकेट खेलती थी, तब उन्हें लंबे लंबे छक्के मारते हुए क्रिकेट कोच सोढ़ी ने देखा। तभी कोच सोढ़ी ने हरमन के पिता से बात की और सारा खर्चा उठाने की जिम्मेदारी भी ली। और फिर उसके बाद harmanpreet Kaur ने अपने पिता के सपने को पूरा करने के लिए लगन और मेहनत शुरू कर दी। हरमन के क्रिकेट की शुरुआत डोमेस्टिक लेवल से हुई। पंजाब क्रिकेट एसोसिएशन में उनका चयन हुआ। स्टेट लेवल टूर्नामेंट में 2007 में होने जा रहे अंडर 19 वुमेन्स T20 world cup के लिए एक ऑलराउंडर की खोज थी। अंजू जैन, जो इंडियन वुमेन क्रिकेट टीम की पूर्व कप्तान रह चुकी हैं, तो हरमन की शानदार ऑलराउंडर परफॉर्मेंस देखती हैं और उनका अंडर 19 T20 world cup में सिलेक्शन हो जाता है। उन्हें प्रोफेशनल क्रिकेट में ज्वाइन हुए अभी 4 साल भी नहीं हुए थे कि उनका चयन 2009 में होने वाले वर्ल्ड कप में 29 प्लेयर के साथ हो चुका था। हरमन ने अपने करियर की शुरुआत एक बॉलर के रूप से की थी। 2009 वर्ल्ड कप में टीम इंडिया की दिग्गज बॉलर झूलन गोस्वामी और अमिता मिश्रा के चलते उन्हें ज्यादा मौके नहीं मिले। 7 मार्च 2009 को पाकिस्तान के खिलाफ उनका ODI debut होता है, लेकिन उसमें भी उनका कुछ खास प्रदर्शन नहीं रहा। लेकिन उसके अगले 2 मैचों में ना ही उन्हें गेंदबाजी और ना ही बल्लेबाजी करने का मौका मिलता है। 2009 T20 world cup में इंग्लैंड के खिलाफ उनका T20 cricket में भी डेब्यू होता है, लेकिन इस टूर्नामेंट में भी उनको कुछ खास मौके नहीं मिले। हरमनप्रीत को कड़ी मेहनत की जरूरत थी। वो समझ चुकी थी कि अपनी टीम में रेगुलर रहने के लिए और अच्छी परफॉर्मेंस के लिए उन्हें कुछ करना होगा। उनके आइडल वीरेंद्र सहवाग थे, जिनकी बदौलत वह लंबे लंबे छक्के मारने में सफल थी और लंबी पारियां खेलने के लिए उन्होंने अजिंक्य रहाणे के क्रिकेट को फॉलो करना शुरू किया। 2012 में हो रहे एशिया कप के फाइनल में mithali raj चोट के कारण उपलब्ध नहीं थी। इसी के चलते महज 23 साल की उम्र में उन्हें कप्तानी करने का मौका मिलता है। ये उनके लिए बहुत बड़ा मंच था। एक तो एशिया कप का फाइनल और ऊपर से 81 रन का लो स्कोर डिफेंड करना था, लेकिन अपनी शानदार कप्तानी के चलते वो टीम को एशिया कप दिलाने में सफल होती हैं।
टेस्ट क्रिकेट में 13 अगस्त 2014 को अपना डेब्यू करती हैं और इस फॉर्मेट में भी उनका शानदार परफॉर्मेंस रहा। 2016 T20 world cup में भी वो एक अच्छी फॉर्म में थी, लेकिन उनकी टीम को अभी भी पहचान नहीं मिली थी जो दूसरी टीम के पास थी। साल 2017 वुमेन्स क्रिकेट वर्ल्ड कप में हरमन का प्रदर्शन अच्छा नहीं चल रहा था, लेकिन 20 जुलाई 2017 को सेमीफाइनल में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ एक तूफान आता है। हरमन ने मात्र 115 बॉलों पर 171 रन की नाबाद पारी खेली और अपनी टीम को डिफेंडिंग चैंपियन ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ जीत हासिल कराई। साथ ही साथ वर्ल्ड कप के फाइनल में भी टीम इंडिया जगह बना चुकी थी। ये उनके करियर का एक टर्निंग पॉइंट था और इंडियन वुमेन क्रिकेट टीम भी ऑस्ट्रेलिया को सेमीफाइनल में हराने के बाद अलग पहचान पा चुकी थी, जिसकी वो हकदार थी। इसी साल उन्हें अर्जुन अवार्ड से भी सम्मानित किया गया। साल 2022 में mithali raj के इंटरनेशनल क्रिकेट से रिटायरमेंट लेने के बाद हरमनप्रीत टीम इंडिया की फुल टाइम कप्तान बन चुकी थी। 2023 में T20 world cup में भी टीम इंडिया का एक शानदार प्रदर्शन रहा और अपनी टीम को वो सेमीफाइनल तक ले पहुंची, लेकिन एक रनआउट के चलते हरमन को क्रीज छोड़ के जाना पड़ा और उनकी टीम को हार का सामना करना पड़ा। 2023 में इंडिया में होने वाले वुमेन्स प्रीमियर लीग में पहला मैच गुजरात बनाम मुंबई का था। इस मैच में harmanpreet kaur 65 run जड़ देती हैं और अपनी टीम को पहले ही मैच में 143 रन की जीत दिलाती हैं और प्लेयर ऑफ the match भी बनती हैं। आज Harmanpreet Kaur Indian women's cricket के लिए एक रोल मॉडल है और उनकी कप्तानी में टीम काफी अच्छे से परफॉर्म कर रही है। उनका सपना है कि इंडियन वुमेन्स क्रिकेट टीम एक दिन वर्ल्ड कप जीतेगी और हम सब उनके इस सपने को पूरा होने का इंतजार कर रहे हैं और ये जरूर होगा। इस तरह से harmanpreet kaur का सफर इंडियन वुमेन्स क्रिकेट टीम में बहुत ही शानदार है और उनकी कप्तानी में टीम काफी अच्छे परिणाम प्राप्त कर रही है।